हेलो दोस्तो अभी मैं एक छोटी से स्टॉक के बारे में डिसकस करने जा रहा हूँ जिसका प्राइज बहुत ज़्यादा गिर चुका है दोस्तो अगर हम PTOA स्टॉक को खरीते हैं तो बहुत अच्छा और बहुत बड़ा प्रॉफिट होने का चांस रहता है तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं आप देख रहे हो परिफेक्ट भीव आफ मार्केट औरिस यूटूब चैनल में आपको एक दिन पहले ही बता दिया जाता है कि कौन सा शेयर का प्राइस इंक्रीज होने वाला है जिससे आप अपना प्रॉफिट तो बुक करी सकते हो अगर लॉस है तो आप एकजिट भी कर सकते हो दोस्तो अभी रात का 12 बजने वाला ठीक है 12 o'clock होने वाला और सभी लोग सो रहे होंगे लेकिन दोस्तो मैं वीडियो का कंटेंट ढून के वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोगों को सही समय पर पहुंचा पाऊं एक द पॉजिटिव दोस्तो ये देना चाहिए आपको तार्गेट देना चाहिए कैसे भी आप सोचते हो तो प्लीज जाए उस वीडियो को देखे और चैनल को सब्सक्राइब किजिए ये मेरा रिक्वेस्ट है दोस्तो आप ही लोग के लिए है ठीक है तो चलिए मिलते हैं हम खरीद सकते हो दोस्तों आइसे स्टाउट को आपको खरीदना चाहिए खरीद कि अपने पोर्ट में रखना चलिए ठीक है तो अगर आप खर क्रिदना चाहते हो तो दोस्तो housing दोश्तो अगर जापास पैसन नहीं है तो थोड़ा बहुत तो खरीदारी करी लेना चाहिए ठी और आप देख सकते हो दोस्तों यह जो स्टॉक है कैसे अपर सर्कीट पर अपर सर्कीट लगाए जा रहा है रुकने का कोई नाम नहीं ले रहा है यहां पर देख सकते हैं दोस्तों 15 रुपीज के आसपास का यह स्टॉक जो है 44 रुपीज हो चुका है तो आप 2-3 गुना जो है यह जो है प्रॉफिट दे चुका है ठीक है और उसके बावजूद भी यह जो स्टॉक है उपर जाय जा रहा दोस्तों और इसका जो हाइस्ट राइस बहुत हेवी है दोस्तों आराउंड 300 के आसपास से गिरा है ठीक है ऐसे स लेना स्टार्ट कर रहा तो मैं आप में मैं आपको यह नहीं बताना चाहता कि आप जादा से जादा कॉंटिनी में खरीद है मैं बोलना चाहता हूं थोड़ा सा फोकस किजिए ऐसे स्टॉक पर क्यूंकि दोस्तों अगर मार्केट में आय हो तो राकेश जुन जुन वाला न किसी भी तरह ढूंडू जो अपना अपना जो है अपना बैस्ट जो है ट्राइ करके कुछ न कुछ नए लाते रहता हूं आप लेगों को लिए जिसमें आपको जो है थोड़ा थोड़ा अच्छा प्रॉफिट हो जाए और खरीदने से पहले बिल्कुल अपना एक बार मैं बोलता हूं छोटा सा अमांट लगाएगा ठीक है छोटा अमांट लगाएगा और मैं यह नहीं बोलाओ कि आपको कंपल सरी खरीदना है थोड़ा सोचिए समझे पैसा आपका है ठीक है अगर आपको प्रॉफिट मिलेग क्योंकि देखिए कंपनी किस पे ठीक है मैनेजमेंट पे और परमोटर्स पे मैनेजमेंट जितना अच्छा रहेगा कंपनी का कंपनी उतना जो है सालों साल चलती रहेगी ठीक है तो कंपनी का मैनेजमेंट में आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों इक्विटी ओन रिटन positive है return on asset positive है return on capital किस चीज़ की कमी है return on capital return on equity return on asset return on fixed asset वो भी सही है दोस्तो growth profit margin वो भी सही है operating profit margin वो भी सही है सब कुछ सही है लेकिन हाँ एक ही वजह है दोस्तों कि यह company जो बहुत जादा high से गिर चुका है तो गिरने के बहुत जो है इस पर ज्यादा लोग ध्यान नहीं दे अगर quarterly result देखना चाहते हो तो दोस्तों आप देख के जो है देखोगे कि पहले बहुत जादा यह था negative था लेकिन अब तो धिरे-धिरे जो है positivity में आ रहा है क्योंकि company पहले loss में थी अब profit में आना जो है start कर रही है किसी को भी अगर दो गे bounce back करने का मौका bounce back करने का मौका तो थोड़ा time तो लगी जाता है यह तो accept करना पड़ेगा आपको ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हो अगर सबसे पहले देख लेते हैं त्री मंत का ठीक है त्री मंत में देख लीजे दोस्तों 99.86% का sales हुआ है मतलब 100% मतलब growth अच्छा हुआ अच्छा हुआ अच्छी बात है ना growth अच्छा हुआ ठीक है उसके बाद यहाँ पर देख सकतो वन यर के चार्ट में दोस्तों 31% के आसपास चलो यार nothing is better than something ठीक है जो भी है अच्छा ही है ठीक है ऐसा बात नहीं कि खराब है बड़े-बड़े company में रहता है लेकिन यहाँ पर देख लीजे net profit and loss quarter में कितना है 15.140 के है लेकिन दोस्तों one year में यह जो yearly है one year का है 58 तो हो के लिए और सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्तों के company इतना जादा गिर चुका है गिरने के बावजूद पर मोटरस के पास 60% holding है पर मोटरस के पास 60% holding है बहुत ज्यादा है दोस्तों जेनरल पबली के पास 24 है ठीक है बाकि सब के पास थोड़ी-थोड़े है चलिए को कोई दिकत के बात नहीं है पर मोटरस के पास more than 50% तो रहना चाहिए उसी company में आप जो है इंट्री मारो नहीं तो नहीं है तो सोचो समझो ठीक है मैं अभी भी बोलूँगा सोचो समझो अपने हिसाब ठीक है और दोस्तों थोड़ा नीन आ रही है क्योंकि अभी 12 बजने व वाला है दोस्तों वो हमारी तरफ से बताया जाएगा आपको क्योंकि वो related रहेगा market से भी related थोड़ा जो है आपको information वहां डाला जागा जिससे आपको थोड़ा सा जो है market के बारे में किसी और चीज़ के बारे में धीरे धीरे जो है और growth की तरफ खीचा जाएगा ठीक है त कि कौन सा stock का price decrease होने वाला है लेकिन ये मुझे proof भी तो करना पड़ेगा कि मैं एक दिन पहले बताता हूं या नहीं बताता हूं और आपको check भी तो करना है ना कि यह जो proof है वो सही है कि नहीं identity जो मैं दे रहा हूं जो भी वो कैसे आप पता करोगी कि सही है आपको क्या करन दोस्तों यह जो है आपके सामने गोल आइकन पॉफिक के तरफ से आ रहा है आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां जो वीडियो आएगा वीडियो में आपको क्लिक करना आपके सामने chronological order में सारे वीडियो एवेलेबल रहेंगे आप सबको देख सकते हैं यहाँ पर देखिए दो घंटे पहले मैंने कौन सा वीडियो अपलोड किया यहां बता रहा है उसके बाद five hours पहले मैंने कौन सा वीडियो अपलोड किया सारे वीडियो आपके सामने आ जाएगे एक दिन पहले मैंने कौन सा वीडियो अपलोड किया था फिर दो दिन पहले म दीख सकते हैं अगर उसके बाद आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं पेड़ सर्विस ले लिया चाहते हैं जिससे आपको और अच्छा और और ज्याद़ बेनिफिट हो कुछ नॉलिज भी मिले बेनिफिट भी हो और शेयर मार्केट में देरे-देरे आपका ग्रोथ भी हो तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं दोस्तों ये जो नंबर है पेड़ सर्विस का है ये जो नंबर है वाटसप नंबर है इस नंबर पर आप वाटसप एसेमेस कर सकते हो उसका बाद ये जो नंबर है ये कॉंटक्ट नंबर है इस नंबर पर आप कॉंटक्ट कर सकते हो ठ ठीक है क्योंकि एक नए चैनल बनाया जा रहा है जिस वो जैसे ही उसका सब्सक्राइबर दिरे दिरे इंक्रीज होगा आप लोगों के लिए वहाँ पर नए ने वीडियो अबिलेबल कर दिये जाएंगे